नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Target For IQ channel पे। यहाँ पे हम स्टार्ट कर रहे हैं आज UP PCS 2023 के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेके आए हैं। बेसिकली ये क्वेश्चन होने वाले हैं Science and Technology से रिलेटेड, जो भी आपका Science and Technology का पार्ट है। अच्छा, इसके साथ ही ये जो क्वेश्चन हैं ये आपके काम आएंगे UP PCS, UKPCSJ, judicial exam, जितने भी आपके जुडिशियल एग्जाम जहाँ पे भी जीके की रिक्वायरमेंट होती है या फिर जीएस का पार्ट आता है तो वहाँ पे ये सब आपका काम आने वाला है। ये दिया जा रहा है मेरे द्वारा, मेरा नाम है मोहित चौहान। काफ़ी सारी वीडियोस हम ऑलरेडी ला चुके हैं Current Affairs से रिलेटेड, तो हम इस बार जो आपके एमसीक्यूज हैं उनसे रिलेटेड स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पे अपनी सीरीज। इस सीरीज का नाम है अंतिम प्रहार। ये हमारी प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज है फॉर UP PCS 2023। लास्ट टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैंने आपको पहले ही बताया, जितने टॉपिक हम यहाँ पे कवर करें, अगर सिर्फ उतने ही टॉपिक आप कवर करके ले जाएं तो आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। सिर्फ इन ही टॉपिक से जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ या फिर जो हम अपनी टेस्ट सीरीज में कवर करने वाले हैं। तो आप इसको यूज कैसे करेंगे, यहाँ पे टोटल 25 टेस्ट होने वाले हैं। इनमें से 5 Sectional Test होंगे, 5 Current Affairs के टेस्ट होंगे और बाकी आपके Full length Test होंगे। इसमें हम 3 आपको CSAT के टेस्ट भी देने वाले हैं। सभी के सभी बाइलिंगुअल होंगे, विद एक्सप्लेनेशन होंगे, ठीक है। एक्सप्लेन भी आपको किया जाएगा और ये भी आपकी बाइलिंगुअल फॉर्म में ही होगा, मतलब हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चंस। आज का पहला क्वेश्चन है, और solar probe from NASA touches the sun, name the solar probe. <clears throat> इसमें से सोलर प्रोब आपसे पूछा गया है जो बेसिकली सूर्य तक जाने वाला है और सूर्य की स्टडी करने वाला है। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे सोलर प्रोब हैं, हर एक देश के द्वारा यहाँ पे सोलर प्रोब भेजे जा रहे हैं सूरज की परिक्रमा करने के लिए, सूरज को जांचने के लिए, सूरज को स्टडी करने के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना नासा के द्वारा कौन सा दिया गया है। आप अपने आंसर अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, एंड में चेक कर सकते हैं कि आपके कितने सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं। आंसर मैं भी बताता चलूंगा और एक्सप्लेनेशन भी देता चलूंगा। तो इसका आंसर जल्दी से बताइए क्या होगा। जी बिल्कुल सही, इसका आंसर है आपका B, that is Parker. Parker solar probe ये भेजा गया है नासा के द्वारा। कब भेजा गया था ये? ये भेजा गया था 2018 में। क्या इंडिया का भी कोई सोलर प्रोब है जो सोलर को स्टडी करने के लिए जाएगा? जी हाँ बिल्कुल, आदित्य एल वन, ठीक है। आदित्य एल वन इंडिया का सोलर प्रोब है जो लैग्रेंजियन पॉइंट वन पे जाके खड़ा हो जाएगा, वहां से सूरज को स्टडी करेगा। ये कब भेजा जाएगा? ये भेजा जाएगा जून जुलाई 2023 में, मतलब इस साल उम्मीद करी जा रही है अगले आने वाले 2-3 महीनों में इसे भेजा जा सकता है। ऐसे ही एक यूरोपियन स्पेस एजेंसी का आपका सोलर प्रोब हो जाता है, दैट इज सोलार ऑर्बिटर, ठीक है। सोलार ऑर्बिटर ये हो जाएगा 2020 में ये आपका भेजा गया था। तो सबसे पहले गया था नासा का, फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी का और उसके बाद इंडिया का भेजा जाएगा 2023 में।
ये आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, नासा का सोलर प्रोब है। ये बेसिकली सूरज के जो इसका एटमॉस्फेयर है, जो वातावरण है, उसको स्टडी करने वाला है, उसके अंदर घुसने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what does PUMA stands for in context of robotics. काफी फेमस है, दुनिया में इसने भूचाल ला दिया था जब ये आया था। तो इसकी आपको फुल फॉर्म बताइए जल्दी से, अपनी कॉपी पेन लीजिए और लिखिए कि आपके हिसाब से सेकंड का क्या आंसर हो सकता है। सेकंड का यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है that is C, programmable universal machine for assembly. अब यहाँ पे ये जो है इसकी, इसका मतलब क्या है, प्रोग्रामेबल यूनिवर्सल मशीन, ठीक है। ये मशीन क्या कर सकते हो आप, प्रोग्राम कर सकते हो, अपने तरीके से चला सकते हो। और ये किसके लिए काम आती है, बेसिकली असेंबली के लिए। आपने बहुत सारी कंपनीज देखी होंगी, स्पेसिफिकली होंडा हो गई या फिर बड़ी बड़ी जितनी भी आपकी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स होते हैं, मारुति सुजुकी है या फिर हुंडई है, ये सब आज की डेट में क्या यूज करते हैं, रोबोटिक्स का यूज करते हैं। आपने इस टाइप के बहुत बार आर्म्स देखे होंगे, ये डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस से यूज आते हैं। तो ये किसके द्वारा बनाया गया था, ये बनाया गया था विक्टर शिनमैन के द्वारा, ठीक है। अ, कौन सी कंपनी है ये, यूनिमेशन, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यूनिमेट ये नाम लिखा यहाँ पे लिखा हुआ है। क्या ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है? बिल्कुल नहीं। 1978 में ये बना था। प्यूमा की आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, microwaves are electromagnetic waves having frequencies in range of. जितनी भी वेव्स हैं सबकी फ्रीक्वेंसीज रट जाइएगा। यहाँ पे जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा। आंसर है यहाँ पे B, that is 3 megahertz to 300 megahertz. इसको आपको पता होना चाहिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहाँ पे होती हैं। आंसर हम देख लेते हैं, इधर आप देख सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बेसिकली होती क्या है, ये माइक्रोवेव्स होती हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, आप अपने घर में माइक्रोवेव यूज करते हैं ना, ये उसकी बात करें, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये आपको पूरा सीक्वेंस पता होना चाहिए। रेडियो वेव्स पहले आती है, माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड, विजिबल स्पेक्ट्रम जो हमें दिखाई देता है व्हाइट कलर में, जो आपके सात कलर होते हैं, जिस, जिसे हम क्या बोलते हैं यहाँ पर रेनबो। तो यहाँ पे सात कलर होते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रम होता है जिसे आप क्या बोलते हैं VIBGYOR, V I B G Y O R, ठीक है। ये क्या है, ये आपका विजिबल स्पेक्ट्रम है। विबग्योर आपको पता होना चाहिए, विबग्योर में क्या वी है क्या आई है। ये आपका होता है violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, इस टाइप से आपका विबग्योर होता है। उसके बाद ultraviolet, x-ray and gamma rays. तो यहाँ पे बेसिकली डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पे, फ्रीक्वेंसी किसकी कितनी है। माइक्रोवेव किस किस के लिए यूज होता है, कुकिंग के लिए, रेडार के लिए, टेलीफोन के लिए, वाईफाई के लिए। ये पूरा आपको याद होना चाहिए इनके कहाँ कहाँ पे एप्लीकेशन होते हैं। रेडियो के एप्लीकेशन कहाँ पे होंगे, रेडियो में और टेलीविजन में, ठीक है। तो इस टाइप से आपको ये सब चीजें याद करनी है। अगर आप ये सब चीजें अच्छे से समझ के जाते हैं तो आपको बिल्कुल ये बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। Next question, which one of the following describes the direction of an electronic electric current. Electric current के डायरेक्शन को क्या डिस्क्राइब करता है? यहाँ पे जल्दी से बताइए आंसर क्या हो सकता है। आंसर यहाँ पे होगा That is A, opposite to the direction of flow of electron. आपको ये पता होना चाहिए जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट है इसके बिल्कुल विपरीत बहता है आपका इलेक्ट्रॉन का करंट। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, इधर आप देख पाएंगे ये आपका क्या है, डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट। जो कन्वेंशनल करंट है उसकी डायरेक्शन किधर है और वहीं पे डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन करंट। तो ये यहाँ पे क्या है, जो इलेक्ट्रॉन है वो हमेशा विपरीत दिशा में बहते हैं आपके कन्वेंशनल करंट से। Next question, which of the following law states. अब देखो इस टाइप के क्वेश्चन आपके बहुत बार आए हैं और हमेशा आते रहेंगे। तो ये कुछ लॉज हैं जो most of the time UP PCS या फिर बाकी स्टेट पीसीएस जो है पूछते रहते हैं। तो ये कुछ लॉज आपको बिल्कुल अच्छे से पता होने चाहिए। Faraday's law, Charles law, Ohm's law और फ्लेमिंग के नियम। जो फ्लेमिंग का नियम है वो क्या कहता है, ये सब आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए। यहाँ पे ओम्स लॉ क्या होता है, ये इसका आंसर हो जाएगा। ओम्स लॉ क्या है, the electric current flowing through a metallic wire is directly proportional to potential difference V। और यहाँ पे V क्या स्टैंड करता है, V stand करता है वोल्ट। ठीक है, तो ये क्या है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस है, जो इलेक्ट्रॉनिक कर, इलेक्ट्रिक करंट है, ये मेटेलिक वायर के थ्रू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बिल्कुल पोटेंशियल डिफरेंस के। जितना आपका पोटेंशियल डिफरेंस होगा उतना ही ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगा। ठीक है, जैसे कि बहुत सिंपल सी चीज है, अगर दो पानी के टब हैं, ठीक है, और यहाँ पे जितना आपका पाइप लगा लगा दिया जाए उतना ही क्या होगा, पानी फ्लो होगा। तो यहाँ पे पाइप की मोटाई क्या करती है, पोटेंशियल डिफरेंस बताती है, और दो टैंक के बीच में जो डिफरेंस है हाइट में, वो आपका पोटेंशियल डिफरेंस बताता है। इसी टाइप से आपका इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक करंट होता है, जहां पे जितनी ज्यादा रिक्वायरमेंट होगी वहां पे उतनी तेजी से करंट फ्लो करेगा। अब इसमें बहुत सारी चीजें फैक्टर आ जाती हैं, वायर की जो आपका वायर कितना मोटा है, वायर की कैपेसिटी क्या है, बट बाकी चीजें अगर सेम रहें, बाकी फैक्टर सेम रहें, तो पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज्यादा होगा उतना ही तेजी से आपका इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा। बस आपको ये ध्यान रखना है और यही कहता है Ohm's law. Next question, which one of the following correct about Pinaka. Pinaka क्या है, बहुत न्यूज में रहता है, भारत के लिए गौरव का विषय है, हमारा इंडिजनाइजेशन का बहुत तगड़ा विषय है ये। तो पिनाका बताइए ये क्या है इन चार चीजों में से। ये मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है, टाइप ऑफ बैटल टैंक है, एडवांस सबमरीन है, या इंडिजिनियसली डेवलप्ड ड्रोन सिस्टम है। बहुत न्यूज में रहता है। तो इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे, this is A, multi barrel rocket launch system. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम है पिनाका। ये डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है और ये सिस्टम जो है 44 सेकंड में 12 H E, H E missile आपकी जो रॉकेट है उनको दाग सकता है। 44 सेकंड में 12 मिसाइल, आप यहाँ पे देख सकते हैं 6 इधर है, 6 इधर है, टोटल 12 मिसाइल है। और ये 44 सेकंड में, 44 सेकंड्स में ये मिसाइल दागी जा सकती हैं दुश्मन पे और बिल्कुल नत से नाबूद किया जा सकता है, एकदम नष्ट किया जा सकता है। अच्छा, इसके दो आपके प्रकरण हैं, दो तरीके के ये आते हैं यहाँ पे, मार्क वन और that is mark one enhanced version. ठीक है, मार्क वन की आपकी रेंज कितनी है, 40 किलोमीटर, और एनहेंस्ड वर्जन की रेंज कितनी है, 60 किलोमीटर। ये आपकी जमीन से जमीन मार करने वाले सिस्टम है, मल्टी बैरल रॉकेट, मतलब यहाँ पे अगर आपको एयर को टारगेट करना है तो ये काम नहीं आते हैं, ये जमीन पे टारगेट करते हैं। ठीक है ना, एक तरफ से उठेंगे दूसरी तरफ मारेंगे, तो ये ग्राउंड टू ग्राउंड वर्क करते हैं। Next question, Higgs boson is also known as, ये क्या हिग्स बोसोन क्या होता है? ये एक इलेक्ट्रॉन है, सैंड पार्टिकल है, न्यूट्रॉन है, गॉड पार्टिकल, ये इसको होता क्या है? बहुत न्यूज में रहा था, काफी लंबे समय से न्यूज में है। दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिफिक रिसर्च लेबोरेटरी है जो आपकी कहलाती है by the name of CERN. ठीक है, क्या है हिग्स बोसोन? हिग्स बोसोन है यहाँ पे गॉड पार्टिकल। ठीक है, गॉड पार्टिकल इसे यहाँ पे कहा जाता है हिग्स बोसोन को। काफी लंबे से समय से ये न्यूज में है। अच्छा, सर्न एक फैसिलिटी है, बेसिकली एक लेबोरेटरी है ये। ये आ, इसको कहा जाता है by the name of large hadron hadron collider. ठीक है, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर। अब इसमें क्या होता है, हम बहुत सारे जो आपके पार्टिकल्स होते हैं उनको एक्सेलरेट करते हैं। एक हमने रिंग बनाई हुई है, काफी लंबी ये रिंग है, किलोमीटर्स तक ये जाती है आपकी रिंग। तो उसमें हम क्या करते हैं, इन पार्टिकल्स को घुमाते हैं, इनकी स्पीड को एक्सेलरेट करते हैं और एक जगह पे लाके टकरा देते हैं। वहां पे जो पार्टिकल उत्पन्न होता है उसे बोलते हैं god particle, that is Higgs boson. Large hadron collider, ये आपकी फैसिलिटी कब बनी थी? सर्न में 2008 में। कहां पे स्थित है सर्न एलएचसी की फैसिलिटी? ये स्थित है आपकी फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बॉर्डर पे। ठीक है, स्विट्जरलैंड और फ्रांस के ये बॉर्डर पे स्थित है CERN facility, large hadron collider. इसमें बहुत सारे इंडियन साइंटिस्ट भी लगे हुए हैं, लगभग दस हजार साइंटिस्ट जो हैं इस फैसिलिटी में अपना योगदान दे रहे हैं। बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट, इंडियन साइंटिस्ट, बड़े बड़े सौ की संख्या में, हजारों की संख्या में यहाँ पे इंडियन साइंटिस्ट भी लगे हुए हैं। Next question, vitamin is also known as folic acid. कौन सा विटामिन है जो फोलिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है? इसका आंसर बताइए क्या है? बी टू है, बी ट्वेल्व है, बी नाइन है या बी वन है? तो इसका आंसर है विटामिन बी नाइन। बी नाइन क्या है? Folic acid. अच्छा, ये सारे विटामिन्स आपको देखो एकदम मुंह जुबानी याद होने चाहिए, जितने भी आपके विटामिन्स हैं, बी सी डी के जितने भी आपके विटामिन्स आ जाते हैं। और बी में भी आपके बहुत सारे वेरिएंट हैं, B one, B two, B three, B five, B six, seven से लेके बी ट्वेल्व तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन कौन से हैं। अच्छा, आंसर क्या है? आंसर है आपका B nine, that is folate. इसको आप फोलिक एसिड के नाम से भी जानते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे बी वन क्या हो गया, thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic, pyridoxine, biotin, folate that is folic acid, cobalamin और सी क्या आ जाएगा यहाँ पे, एस्कॉर्बिक एसिड। एस्कॉर्बिक एसिड भी यहाँ पे आपका एक विटामिन हो जाएगा, विटामिन सी जिसे आप बोलते हैं, बीमारियों में बहुत हेल्पफुल होता है। कई बार बोला जाता है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए विटामिन सी देते हैं, that is ascorbic acid. Next है question, the element that is not found in blood. इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो ब्लड में नहीं पाया जाता है? बहुत इजी ये आंसर है, यहाँ पे जल्दी से बताइए। आयरन, क्रोमियम, कॉपर, मैग्नीशियम, कौन सी चीज है जो यहाँ पे ब्लड में नहीं पाई जाती है? इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा that is B, chromium. Chromium बिल्कुल डेफिनेटली सही चीज है जो आपके ब्लड में पाई भी नहीं जानी चाहिए, कैंसर वैंसर हो जाएगा, कुछ फायदा नहीं है क्रोमियम अगर आपके ब्लड में पाया गया तो। आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम ये तीनों चीजें आपको पाई जाती हैं और बिल्कुल मैग्नीशियम, कॉपर ये सब आपको बोला भी जाता है। कॉपर तांबे के बर्तन में पानी पीजिए, आयरन की कढ़ाई, लोहे की कढ़ाई में खाना खाइए, मैग्नीशियम के कैप्सूल आते और भी और तरीके हैं मैग्नीशियम प्राप्त करने के। तो ये सब यहाँ पे हो जाएगा एलिमेंट जो आपके ब्लड में फाउंड होते हैं, क्रोमियम नहीं फाउंड होता है। तो ये सब आपके एलिमेंट हैं, oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine and magnesium. ठीक है, तो ये सारे एलिमेंट आपके ब्लड में पाए जाते हैं और भी काफी सारे हैं, बट वो क्या होते हैं, वो आपके अंदर बीमारी पैदा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, सूची एक को सूची दो से। यहाँ पे आपको प्राकृतिक स्रोत दिए गए हैं और एसिड दिया गया है। बेसिकली आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा एसिड का कौन सा प्राकृतिक स्रोत है। तो मधुमक्खी का डंक कौन सा एसिड देता है, इमली क्या एसिड देती है, टमाटर, सिरका, ये क्या क्या एसिड प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आपको क्या करना है, ए बी सी डी को मैच करना है वन टू थ्री फोर से। इधर भी आपको ए बी सी डी को मैच करना है वन टू थ्री फोर से। तो आंसर क्या है, द आंसर इज बिल्कुल सही ए। ए आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन, तो दो एक चार तीन इस टाइप से आपका हो जाएगा। बी स्ट्रिंग क्या है, मेथोनिक एसिड है। टेमरिंड क्या है, टेमरिंड है टार्ट्रिक एसिड। टोमेटो क्या प्रोड्यूस करता है, ऑक्सैलिक एसिड। विनेगर क्या प्रोड्यूस करता है, एसिटिक एसिड। ये सब आपको आगे भी दिया गया है। यहाँ पे आपको सारे एसिड के नाम दिए गए हैं, उनके स्रोत दिए गए हैं, कहाँ से क्या आता है। एप्पल में से निकलता है मैलिक एसिड, स्पिनच में से निकलता है ऑक्सैलिक एसिड, टी में से टेनिक एसिड, टेमरिंड में से आपको इमली में से क्या निकलता है, टार्ट्रिक एसिड। इसी तरीके से मैंगो, ग्रेप्स, इन सब में से भी क्या निकलता है, टार्ट्रिक एसिड। ये आप याद कर लीजिएगा, बहुत बार यूपीएससी, यूपीपीसीएस पूछ लेता है।
Next question, plasma membrane separates one cell from another from surrounding medium. Next question, इसका रीजन दे रखा है यहाँ पे, क्रोमोसोम्स नाभिक में मौजूद होते हैं। ठीक है, तो आपको ये बताना, प्लाज्मा झिल्ली एक कोशिका को दूसरे से और आसपास के माध्यम से अलग करती है। क्या जो अभी कथन दे रखा है उसका कारण ये है, आपको ये बताना है। ध्यान से पढ़िए और आंसर दीजिए। वीडियो पॉज भी आप करके आंसर दे सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, द राइट आंसर. देखो पहली बात, प्लाज्मा झिल्ली एक कोशिका है, दूसरे से दूसरे को अपने आसपास माध्यम से अलग करती है, बिल्कुल सही बात। एक सेल है, उसके चारों तरफ सेल मेम्ब्रेन होती है, ऐसे ही दूसरा सेल होता है, उसके चारों तरफ भी सेल मेम्ब्रेन होती हैं, और ये एक दूसरे को एक दूसरे से अलग करती हैं और आसपास के चीजों से भी अलग करती हैं। ये बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्रोमोसोम नाभिक में मौजूद होते हैं, तो क्या क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियस में, देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये हो गई आपकी सेल मेम्ब्रेन जो बाहर वाली झिल्ली है, और यहाँ पे पूछा गया है क्या क्रोमोसोम आपके न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है, न्यूक्लियस में ही आपके क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। अब ये दोनों ही चीजें सही हैं। क्या दूसरा जो आपका रीजन है वो पहले को, पहले कथन को क्या सत्य बनाता है? जी नहीं, उसका कोई कारण नहीं है। ठीक है, वो उसका कारण नहीं है, दोनों ही कथन सही है, बट वो उसका कारण नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा, that is B. A and B both are correct, but B is not the reason for A. तो ये आपका आंसर है B. Next question, which of the following, which of the following use concave mirror. इनमें से क्या क्या आपका कॉन्केव मिरर होता है, या फिर ये कह सकते हैं कॉन्केव मिरर के क्या क्या यूज होते हैं। तो यहाँ पे अवतल दर्पण, अवतल दर्पण के उपयोग क्या क्या हैं। पहला आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, टॉर्च में क्या यूज होता है, व्हीकल की हेडलाइट में, डेंटिस्ट क्या इसे यूज करते हैं, शेविंग मिरर में क्या यूज होता है। तो इसका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर यहाँ पे हो जाएगा दैट इज डी. यहाँ पे कॉन्केव मिरर के सभी के सभी क्या है, यूजेस हैं। कॉन्केव मिरर आपका टॉर्चेस में भी यूज होता है, क्योंकि क्या होता है वो आपकी लाइट को फैला देता है, एक जरा सी लाइट को फैला देता है। व्हीकल में भी अगेन लाइट को फैलाव कर देता है, या फिर एक जगह पे बहुत बड़ी इमेज बना देता है, आप इसे ये कह सकते हैं। डेंटिस्ट भी क्यों यूज करते हैं, ताकि वो दांत की एक बड़ी इमेज देख सकें। ऐसे ही शेविंग मिरर हो जाएगा, शेविंग मिरर में भी जब आप पास से खड़े होकर यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए आप, मैं आपको दिखा देता हूँ। जब शेविंग मिरर में आप पास से खड़े होकर कोई चेहरे के अपने पार्ट को देखना चाहते हैं तो आप बहुत अच्छे से उसको जूम इन करके देख सकते हैं। तो इसलिए कोई भी चीज को जब आपको फोकस करके देखना है तो आप कॉन्केव मिरर का यूज करते हैं। Shaving, makeup, dental mirror, car headlight, torches, binocular, जो आपका जितने भी आपके माइक्रोस्कोप्स होते हैं, कार की हेडलाइट, जो आपके जितने भी क्या होते हैं शीशे होते हैं, उनमें ये कॉन्केव मिरर यूज होता है।
Next question, which of the following assertion is or are correct. जो यहाँ पे दिए गए कथन है उनमें से कौन कौन से सही हैं। यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यकृत किसे कहते हैं? लीवर को। लीवर शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। बताइए ये बात सही है या नहीं है। Liver does not secrete bile juice, क्या ये बात सही है या नहीं है? Bile juice can play an important role in digestion of fat. तो आपको इनमें से सही कथन बताना है, ठीक है। सही कथन कौन सा है? ए बी सी डी, केवल दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, केवल एक, दो और तीन। वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बताइए। तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो सकता है? द आंसर इज बी, केवल एक और तीन। यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो गए होंगे, ठीक है। यकृत, liver is the largest gland. अब बच्चे सोचने लग गए होंगे अबाउट द ऑर्गन और उन्होंने सोचा होगा इसका आंसर होना चाहिए skin. Skin is the largest organ, ये बात बिल्कुल सही है। बट अगर हम ग्लैंड की बात करें तो ग्लैंड क्या है? Gland is liver, largest gland is liver. Liver बहुत ही इंपॉर्टेंट एक आपका ऑर्गन है जो आपके बाकी ऑर्गन्स को सपोर्ट करता है, जितने भी उसके ऊपर ऑर्गन्स होते हैं ना उनको सपोर्ट करता है। Liver does not secrete bile juice, तो ये बिल्कुल यहाँ पे गलत कथन है, क्योंकि लीवर ही जो आपका यकृत है वही पित्त रस का क्या करता है, स्राव करता है। यहाँ पे पित्त रस कहाँ से निकलता है कभी भी पूछा जाए तो वो निकलता है आपके लीवर से, ठीक है। और पित्त से क्या होता है? पित्त से होता है डाइजेशन, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपको पता होगा कभी कभार जब आपको एसिडिटी हो जाती है, ठीक है, एसिडिटी हो जाती है तो हम क्या बोलते हैं, पित्त बन रहा है। पित्त मतलब जो आपका शरीर में एसिड है वो बन रहा है। जब पित्त की मात्रा ज्यादा हो जाती है या फिर लीवर ज्यादा पित्त प्रोड्यूस कर देता है तो उससे क्या हो जाता है, हमारे पेट में एसिडिटी हो जाती है। क्यों? क्योंकि देखो ये एक तरीके का एसिड है, ये एक तरीके का क्या है, एसिड है। और ये एसिड जो आपका क्या करता है, अमल, अमल जिसे आप बोलते हैं ना, ये एक तरीके का अमल है जो खाने को डाइजेस्ट करता है। और जब ये अमल बहुत ज़्यादा हो जाता है तो ये आपके पेट को भी जलाना स्टार्ट कर देता है, जो आपके पेट में म्यूकस की मेम्ब्रेन होती है उसको भी जलाना स्टार्ट कर देता है। और जब पित्त का रिसाव ज़्यादा हो जाता है, वाग पित्त ये सब आपको पता होगा, ये हमारे हिंदी शास्त्र में लिखा गया है। तो वह पित्त जो ये होते हैं ये आपके दोष होते हैं। जब पित्त ज़्यादा हो जाता है तो उससे अमल ज़्यादा बन जाता है और आपको एसिडिटी हो जाती है। ओवर द टाइम और ज़्यादा एसिडिटी होगी तो आपको अल्सर भी पैदा हो सकता है, ठीक है। तो ये हो गया अबाउट दिस क्वेश्चन। तो यहाँ पे होता है हमारा आज का वीडियो एंड। इसी तरीके से आपको पूरा एक्सप्लेनेशन मिलेगा हमारा टेस्ट सीरीज में। हमारी जो टेस्ट सीरीज है अंतिम प्रहार, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाली है। आप ज्वाइन कर सकते हैं, प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है।
699 का ये प्राइस है। आप हमारी जो जो डिस्क्रिप्शन में आपको जो भी नंबर दिया गया है उस पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। हमारे लोग आपको बहुत अच्छे से बता देंगे इसमें क्या क्या आपको मिल जाएगा। टेन Full length Test हैं, पांच Current Affairs के टेस्ट हैं, पांच Sectional Test हैं, History, Geography, Economics, Polity and Environment. दो टेस्ट हैं आपके यूपी Census से रिलेटेड, यूपी या Census से रिलेटेड UPGK है, Science and Technology, Art and Culture, books से रिलेटेड करंट जीके जो होती है उससे रिलेटेड डेज वगैरह जो होते हैं, कौन सा आपका यहाँ पे अपॉइंटमेंट हुआ है, इस तरीके की बातें यहाँ पे पूछी जाती हैं। दो टेस्ट यहाँ पे होंगे। तीन टोटल CSAT के Full length Test होंगे जो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं, ठीक है। हर टेस्ट में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन मिलेंगे, सारे ही टेस्ट आपको इंग्लिश और हिंदी भाषी मिलेंगे, बाइलिंगुअल आपको ये मिलेंगे और आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले। मैं बता रहा हूँ आपको, अगर ये टेस्ट सिर्फ आप पढ़ के भी चले जाएंगे तो भी आपके कम से कम पंद्रह से बीस मार्क्स का उछाल आप बहुत आराम से देख पाएंगे। मैं ये नहीं बोल रहा पूरे के पूरे आपके जितने सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए, सारे इसमें से आ जाएंगे, आ जाएंगे अगर आप इन्हीं टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। But at the end of the day अगर आपका ये पंद्रह से बीस नंबर भी उछाल मारने में हेल्प कर देता है तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी, ठीक है, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज बहुत अच्छे से डिजाइन करी गई है, सारे टॉपिक्स को बहुत अच्छे से कवर करने वाली है। अगर ये सारे ही टॉपिक आप कवर करके ले जाएंगे तो बहुत अच्छे आपके नंबर आ जाएंगे और प्रीलिम्स क्लियर होना ये हमारी गारंटी है, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार, जय हिंद।